ओके, सो ये नवंबर 2024 का पेपर एनालिसिस टेलीग्राम में आपको मिल जाएगा। इसमें क्लैरिटी है आपकी कि कौन सा चैप्टर कब कितने मार्क्स का पूछा गया। इसके बाद थ्योरी काफ़ी कम आई थी आपकी, सिर्फ 8 मार्क्स की थ्योरी थी, 110 मार्क्स का टोटल आपका प्रैक्टिकल ही प्रैक्टिकल भर भर के पूछा। रिवर्स कैलकुलेशन काफ़ी थे आपके डिस्क्रिप्टिव वाले में, तो अ, वहाँ पे पेपर थोड़ा टफ हो गया, लेकिन एमसीक्यूज़ वाला पार्ट काफ़ी ईजी था, तो कैलकुलेशन ही लगते हैं सिर्फ उसमें और उतना कोई डिफिकल्टी लेवल नहीं था, तो वो ईजी होने के चक्कर में पेपर का लेवल थोड़ा और नीचे आ जाता है। सो 30 मार्क्स का तो आपका श्योर शॉट बनता है अचीव करना। अब हम डिस्कस करेंगे सर सिर्फ एमसीक्यूज़ को फटाफट, वो भी ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए। आप नोट कर लेना, आपको ये पीडीएफ जो एमसीक्यूज़ के आंसर्स का ये टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। सबसे पहली चीज़ सर, ये वाला क्वेश्चन आपका पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के हिसाब से बीटा आप पहले निकालोगे 0.56, उसके बाद कॉस्ट ऑफ इक्विटी आता है 16.92% CAPM से, ठीक है, आ गया। इसके बाद में उसी CAPM को इस्तेमाल करोगे आप और सिक्योरिटी वैल्यूएशन और पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का मिक्स क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो आपका सबसे पहले अगर आप टेबल बनाओगे, टेबल में आप डिविडेंड रखोगे, सबसे पहला आंसर आता है 6.53, ये है फोर्थ ईयर के डिविडेंड की प्रेजेंट वैल्यू। उन्होंने लिखना चाहिए था कि डिविडेंड की प्रेजेंट वैल्यू बताओ, बट हालांकि उन्होंने ऐसा नहीं लिखा। This is going to be the correct answer for this. Intrinsic value यानी कि 6 साल का डिविडेंड और छठवें साल से आगे जो परपेचुइटी आती है उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे 156.69 आएगा, ठीक है। <coughs> Expected return cost of equity CAPM के हिसाब से निकालोगे 16.92%। यहाँ पे थोड़ा सा मुझे लगता है कि क्वेश्चन में गड़बड़ है या कुछ तो, क्योंकि उन्होंने what is the value of the perpetuity at the start of the sixth year लिखा है, जबकि ये start of the seventh year होना चाहिए या end of the sixth year होना चाहिए कि परपेचुइटी की वैल्यू आप वहाँ निकाल रहे हो। आप नोटिस करना यहाँ पे आपको अगले 6 सालों के लिए डिविडेंड जो दिया जा रहा है, the dividend is expected to grow at 25% for the next 6 years और उसके बाद 10% पर एनम। तो 6 साल तक तो 25% है ही, परपेचुइटी शुरू हो रही है 7वें साल से, तो 7वें साल की स्टार्टिंग बोलो या 6वें साल के एंडिंग बोलो, वहाँ पे आपकी ये टर्मिनल वैल्यू निकलती है 303.14। पर अगर आप सिक्स्थ ईयर का स्टार्टिंग क्वेश्चन सही है बोल के भी निकालना चाहते हो तो कोई यहाँ पे ऑप्शन मैच ही नहीं करता। So according to me it should be seventh year की स्टार्टिंग या सिक्स्थ ईयर की एंडिंग बोलना चाहिए, बट ठीक है, आंसर 303.14 के आसपास होना चाहिए। If the current market price, अगर करंट मार्केट प्राइस 315 है और आपकी वैल्यू 156 आ गई है, ध्यान देना सर यहाँ पे, अगर थियोरेटिकल वैल्यू 156 है और 315 मार्केट में प्राइस चल रही है तो आप उसको ओवर वैल्यूड ही बोलोगे ना कि 150 की चीज़ 315 में तो नहीं खरीदोगे। यहाँ पे ये 10 मार्क्स आपके पूरे आसानी से बन जाते हैं। इसके बाद आते हैं सर केस सिनेरियो 2 में, यह काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ड्यूरेशन और पे ड्यूरेशन, मॉडिफाइड ड्यूरेशन, जो आपका बॉन्ड वैल्यूएशन वाला पार्ट है उसके ऊपर में पहले वर्किंग कर लो रफ में अच्छे से, दोनों टेबल बना लो, ड्यूरेशन निकाल लो दोनों का, और उसके बाद ये सॉल्व करना शुरू करोगे, ठीक है। सबसे पहले उन्होंने पूछा कि भैया ड्यूरेशन ऑफ बॉन्ड 2 कितना आता है। बॉन्ड 2 आपका सिर्फ 3 साल का ही है। नोटिस करना दस परसेंट ही कूपन रेट है और दस परसेंट ही डिस्काउंट का यानी वाई टी एम है। इसका मतलब क्या होगा, अगर रिडम्पशन एट पार है और कूपन रेट और वाई टी एम मैच करते हैं तो मार्केट प्राइस आपकी वन थाउजेंड ही आएगी इस केस में। तो ये आंसर आता है वन थाउजेंड और उसके बाद टू पॉइंट सेवन फोर आपका ड्यूरेशन आएगा अगर आप कैलकुलेट करोगे तो। ठीक है सर, यस पार्ट। उसके बाद ये वाला पार्ट, इसके बाद ये ले लेते हैं पहले। अब वैसे जैसे ड्यूरेशन बॉन्ड टू का पूछा वैसे ही बॉन्ड वन का पूछा, इसमें ये आता है eight forty eight point three four और फोर पॉइंट फोर थ्री। कैसे निकालोगे, टेबल निकालो, बॉन्ड के इंटरेस्ट रखो और आप अपना मैकडी वाला फॉर्मूला लगा के जिस तरीके से पहले पार्ट का आंसर निकाला सेम उसी तरीके से ये वाला आएगा। अब देखो उसमें हज़ार वैल्यू आ गई, इसमें एट फोर्टी एट आ गई, इसको वेटेड एवरेज कर दो, सेवेंटी फाइव परसेंट इसमें डाला है, ट्वेंटी फाइव परसेंट इसमें डाला है, वेटेड एवरेज करोगे तो एट सेवेंटी आएगा। एट रुको नहीं, चलो उन्होंने ना वो चीज़ नहीं पूछी, तो वेटेड एवरेज करोगे तो ये आता है एट एटी सिक्स, वेटेड एवरेज तो एट एटी सिक्स आता है, लेकिन उन्होंने पूछा कि अगर हम दस परसेंट से टेन पॉइंट फाइव परसेंट अगर वाई टी एम कर देते हैं तो बताओ कि मार्केट प्राइस क्या हो जाएगी पोर्टफोलियो की। अब ये कॉन्सेप्ट जो होता है ना दस से दस पॉइंट पाँच परसेंट करना, ये मॉडिफाइड ड्यूरेशन में कवर होता है, यानी कि आपका आ, क्या कहते हैं वोलेटिलिटी। ठीक है, अब उसका नया नाम जो आपने देखा होगा, कुछ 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 बच्चों थोड़े से वो हो गए होंगे कि यार ये क्या नया आ गया। What will be the price sensitivity of the portfolio. Price sensitivity और कुछ नहीं सर, मॉडिफाइड ड्यूरेशन है, जो कि आंसर आता है थ्री पॉइंट सिक्स फोर थ्री। कैसे निकाला सर, बहुत सिंपल है। आप सबसे पहले तो पोर्टफोलियो की वेटेड एवरेज वैल्यू निकालो, वैसे ही पोर्टफोलियो का वेटेड एवरेज ड्यूरेशन निकालो, वो आता है फोर। अब अगर फोर आ गया तो मॉडिफाइड ड्यूरेशन क्या करोगे, four divided by one plus Y T M यानी कि वन पॉइंट वन, वो आ गया three point six four five four. यही है आपका लास्ट वाले का आंसर थ्री पॉइंट सिक्स फोर। मेरा तो फाइव फोर आ रहा है, थ्री पॉइंट सिक्स फोर थ्री, ये मैच करना चाहिए मोस्टली। ठीक है, फटाफट करा हुआ है, छोटी मोटी गलती हो सकती है ज़्यादा ज़्यादा मुझसे। ठीक है, अब उन्होंने क्या बोला, ये three point six four five four क्या है सर, एक percent Y T M change होगा तो मार्केट प्राइस इतने से चेंज होगी। हमारा वाई टी एम तो सिर्फ आधे परसेंट से चेंज हुआ, तो हमने क्या करा, उसको आधे परसेंट से मल्टीप्लाई कर दिया और ये आंसर निकाल लिया। तो उससे एट एटी सिक्स में से जो कि सबसे पहले आंसर आया था आपका सबसे ऊपर में, उसमें से आप ये आधा मॉडिफाइड ड्यूरेशन अगर हटा दोगे तो एट सेवेंटी आंसर आता है, जो कि मैच करेगा आपका फर्स्ट वाले पार्ट से, सेवन्थ। हो गया सर, ये चारों पार्ट हो गए, चारों पार्ट दो मार्क्स के, आठ अंदर। अब इसके बाद <coughs> केस सिनेरियो थ्री, बहुत आसान, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा उन्होंने, रिवर्स में है पर बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है। जो लोगों ने कॉन्सेप्चुअली पढ़ाई करी है उनको ज़्यादा बेनिफिट है यहाँ पे, क्योंकि जैसे ये प्राइस सेंसिटिविटी पूछ ली, यहाँ पे कहीं पे भी उन्होंने वोलेटिलिटी नहीं लिखा, मॉडिफाइड ड्यूरेशन नहीं लिखा। जिनको कॉन्सेप्ट समझता है सिर्फ वो ही इसको सॉल्व कर सकते थे, फॉर्मूला रटने वाले के लिए बहुत तकलीफ है इसमें। अब यहाँ पे ध्यान दे देना सर, यहाँ क्लियरली पहला पार्ट लिख दिया कि एक्सरसाइज करा है। एक्सरसाइज तो कब करा जाता है, जब फायदेमंद होगा तभी एक्सरसाइज करोगे आप, अदरवाइज एक्सरसाइज नहीं करोगे। अब एक सौ चालीस में कोई चीज़ खरीदी बेची है आपने, अभी नहीं पता ना आपको, जब मार्केट प्राइस एक सौ साठ चल रही है, अब कोई चीज़ की प्राइस मार्केट में ज़्यादा है और हम एक सौ चालीस पे एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो इसका मतलब कम प्राइस पे तो हम बेचते कभी भी नहीं है, खरीदते हैं। That's why we call it as a call option.
कि ये कॉल ऑप्शन है। अब 160 में से 140 गया, 20 रुपये का हमें पे ऑफ हुआ, लेकिन प्रीमियम भी 20 रुपये का था, तो हमें मिला कुछ भी नहीं, नेट प्रॉफिट जीरो बोलेंगे। Call option but net profit is zero. Pay off बोलते तो मैं बोलता कि कॉल ऑप्शन और 20 का आंसर आना चाहिए, बट प्रीमियम 20 माइनस हो गया। अब दूसरा वाला भी आपने एक्सरसाइज करा, देखो मार्केट में प्राइस 175 चल रही है, कम है, और आप ज़्यादा पे खरीदोगे तो नहीं ना, इसलिए बेचोगे। एक्सरसाइज करा है, इसका मतलब ये कौन सा ऑप्शन होगा, बेचने वाला ही ऑप्शन होगा, पुट ऑप्शन बोलेंगे हम इसको। फ़ायदा कितने का हुआ, दोनों का डिफरेंस देखोगे 200 और 175 का, तो 25 रुपये का फ़ायदा, 15 रुपये का प्रीमियम, 10 रुपये का नेट फ़ायदा आ जाएगा आपको। कहाँ गया, ये रहा, पुट ऑप्शन बोलोगे और 10 रुपये का नेट फ़ायदा। अब थर्ड वाला केस लैप्स हो गया। क्यों लैप्स होने दोगे आप, जब फ़ायदेमंद नहीं होगा कोई भी ऑप्शन तभी लैप्स होने दे रहे हो। अब एक्सरसाइज प्राइस अगर कम है स्पॉट प्राइस से तो 300 रुपये में ये कॉल ऑप्शन होता तो मैं एक्सरसाइज करता ही, लेकिन नहीं करा ना, इसका मतलब ये कॉल ऑप्शन नहीं है, पुट ऑप्शन है, तो ये पुट ऑप्शन है। लैप्स हो गया तो कुछ भी नहीं मिलेगा पे ऑफ, और 25 रुपये का नुकसान अलग, पुट ऑप्शन और 25 रुपये का नुकसान अलग। तो ये ऐसे 6 मार्क्स बिल्कुल अंदर हो गए। लास्ट वाला पार्ट लेते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, मर्जर्स का पार्ट है। अब इन्होंने दे दिया कि भैया दो कंपनी है, एक कंपनी दूसरे कंपनी को एक्वायर करना चाहती है, आपको नेट प्रॉफिट दिया है, पी रेशियो दिया, करंट मार्केट प्राइस दिया। करंट मार्केट प्राइस को पी रेशियो से डिवाइड करोगे तो ईपीएस आ जाएगा, और नेट प्रॉफिट को ईपीएस से डिवाइड करोगे तो नंबर ऑफ शेयर्स भी आ जाएंगे। ये बेसिक आपने अंडरस्टैंडिंग ले ली, ठीक है। अगर <coughs> इन दोनों का नेट प्रॉफिट अगर आप ऐड करते हो तो वो आता है 95.75 लैक्स, ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है सर, ठीक है। आगे देखो, अब maximum exchange ratio which the company should offer ताकि ईपीएस करंट लेवल पे मेंटेन रहे। ईपीएस करंट लेवल पे मेंटेन रखने के लिए सबसे पहले ही कंडीशन ये होती है कि ईपीएस के बेसिस पे ही एक्सचेंज रेशियो बांट दो। सो साढ़े आठ रुपये वाई लिमिटेड की ईपीएस थी, हमारी 4 रुपये की थी, तो 2.125 देना बनता है। हर एक शेयर के बदले 2.125 शेयर्स देना बनता है, वो है यहाँ पे one is to two point one two five, हर एक के बदले 2.125, ठीक है। अब सेकंड वाला पार्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग है। उन्होंने ये बोला कि भैया अगर कंपनी कैश में पूरी कंपनी खरीदना चाहती है, दूसरी वाली हमारी एक्वायरर कंपनी टारगेट कंपनी को कैश में अगर खरीदना चाहती है और उसके लिए हमें लोन लेना पड़ेगा, 15% के रेट से हम लोन ले सकते हैं, ठीक है। तो हमने कितना उनको ऑफर करना चाहिए कि हमारा उनको पेमेंट करने के बाद में भी जो ईपीएस है वो मेंटेन रहे करंट लेवल पे। अब करंट लेवल का जो हमारा ईपीएस एक्वायरर का वो है 4 रुपये का। हम क्योंकि कैश में खरीद रहे हैं, कोई नया शेयर और एड लेस नहीं होगा, तो 20 लाख के 20 लाख ही शेयर रहेंगे, तो टोटल 80 लाख का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स होना चाहिए। इसका मतलब अगर हम इसको 70% से डिवाइड करें टैक्स का अमाउंट, तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स हमारे पास 114 का होना चाहिए, सब कुछ माइनस करने के बाद। अब हम यहाँ पे रुक जाते हैं। हम क्या करते हैं कि हमारे पास कितना बांटने के लिए अवेलेबल है इंटरेस्ट, वो निकाल लेते हैं। करंट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर आप देखोगे तो 95.75 लाख आता है, उसको 70% से डिवाइड करा तो मेरा करंट प्रॉफिट बिफोर टैक्स आता है 136। अब नोटिस करना सर, मेरा 136.7857 का करंट पीबीटी है, पर मैं इतना पीबीटी मेरे को कम से कम चाहिए 114 का। तो अगर आप दोनों का डिफरेंस निकालोगे 136 और 114 का, तो आएगा 22.50 लाख, यानी कि इतना ही अमाउंट है जो कि आप इंटरेस्ट बांट सकते हो। इससे ज़्यादा बांटोगे तो ईपीएस आपका गिरने लग जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इतना इंटरेस्ट बांट सकते हो, इसका मतलब इतना इंटरेस्ट इस रेट पे 22,50,000 का इस रेट पे आप लोन उठा सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा इतना इंटरेस्ट है तो ज़्यादा से ज़्यादा इतना लोन ले सकते हो 150 का, और लोन तो आप उतना ही लोगे ना जितना सामने वाले को पे करना है कंपनी खरीदने के लिए। तो ये 150 का आपका आंसर आ गया। अब जो थर्ड वाला पार्ट पूछा है वो फोर्टीन्थ के बिहाफ में नहीं है, वो पहले वाले के बिहाफ में है कि 2.125 शेयर अगर आप दे रहे हो उनको हर एक के बदले तो टोटल कितना देना पड़ेगा। बहुत सिंपल है सर, उनके कितने शेयर है टोटल 1.8529, उसको 2.125 से मल्टीप्लाई कर दो, आपका ये आंसर आ गया 3.9375। ज़्यादा डिटेल क्वेश्चन में और दी गई नहीं है तो हम कुछ और ले भी नहीं सकते। तो ये रहे सर आपके सारे एमसीक्यूज़ और यहाँ पे कहानी ख़त्म होती है। ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, 10 मिनट मैंने आपके ले लिए। आप ऑडिट के पेपर पे ध्यान दो। All the very best. Single group खत्म होने के बाद में आप बाकी के क्वेश्चंस के लिए भी मुझको अप्रोच कर सकते हैं टेलीग्राम पे। See you.